Welcome back to our channel. And आज के हमारे जो HTET PGT का बैच है, कंप्यूटर साइंस का बैच है, उसके अंदर हम लिंक लिस्ट data structure को डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखो यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर हमने एक इंट्रोडक्टरी पोर्शन किया था, then हमने एरा, एरे, अ, data structure किया था। आज के क्लास में हम लिंक लिस्ट data structure को देखेंगे। टू द पॉइंट्स हमारी क्लासेस रहेंगी, अ, ज़्यादा डीपली हम डिस्कस नहीं करेंगे। एग्जाम से, अ, जहाँ तक क्वेश्चन आ सकते हैं वो पॉइंट्स हम क्लासेस में कवर कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टू मंथ्स है आपके पास एंड टू मंथ्स में ज़्यादा डिटेलिंग में अभी आपको जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। HTET के लिए जितना समझने की रिक्वायरमेंट है, जितना पढ़ने की रिक्वायरमेंट है, उतना हम इन क्लासेस में करेंगे। आप अच्छे से सभी क्लासेस को देखेंगे, प्रीवियस ईयर को आप चेक कर सकते हैं, उसके अलावा एमसीक्यूज को कर सकते हैं, तो आप अच्छे से 50 प्लस या का स्कोर कर सकते हैं आउट ऑफ 60, 45 प्लस तो आप इजीली स्कोर कर लेंगे। और अगर आप और ज़्यादा अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं, तो आप इजीली 50 प्लस का स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप 50 प्लस अपने सब्जेक्ट में ले आते हैं तो आपको 40 मार्क्स अपने, अ, आउट ऑफ 90 जो जनरल सब्जेक्ट है वहां से लेके आना होता है, क्योंकि 90 क्या है आपका, अ, पासिंग मार्क्स है यहाँ पे। ओबीसी एंड जनरल की अगर मैं बात करूँ तो आप आराम से अपने सब्जेक्ट को अच्छे से समझिए एंड ईजिली आप क्या कर सकते हो, 40 मार्क्स वहां से 90 में से क्रैक कर सकते हो, 40, 45, 50 भी क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे रीजनिंग इजी रहती है, आपकी हिंदी भी इजी आती है एंड, uh, जो साइकोलॉजी पैडागोजी है वो भी इजी आती है, तो आप वहां से अपना 40-50 मार्क्स वहां से लेके आ सकते हैं। फिर आप 90 के बाद चाहे 92 लाए, 93 लाए या 100 लाए, कितने भी मार्क्स लेके आओ वो सब इक्वल है, क्योंकि ये क्या है आपका 90 आपके यहाँ पे पासिंग मार्क्स रहता है। ठीक है, तो और दूसरी बात ये है कि आपके नोट्स अवेलेबल है, हैंड रिटन नोट्स है, हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल है, आप कंप्लीट अपडेटेड सिलेबस के साथ हैंड रिटन नोट्स अवेलेबल है। अगर आपको इन-, उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं एंड वहां से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एंड अगर आप मेरे से पूछे, अ, काफ़ी स्टूडेंट्स का ये रहता है कि क्या ये नोट्स इनफ रहते हैं, तो देखो HTET के लिए ये नोट्स इनफ रहेंगे। ये मैंने खुद अपनी, जब मैं HTET की प्रिपरेशन कर रही थी तो मैंने उस टाइम पे अपने नोट्स प्रिपेयर किए थे। मेरा खुद का HTET मैंने 3 टाइम्स क्वालिफाई किया है। अब आप पूछे 3 टाइम्स क्यों किया है, तो, अ, ऐसे ही फ-, फर्स्ट टाइम हो गया, then second time किया, एंड लास्ट ईयर तो मैंने सिर्फ चेक करने के लिए क्वालिफाई, अ, एग्जाम में बैठी थी कि जो मैंने पढ़ाया है आप लोगों को, जो बैच हमने लास्ट ईयर स्टार्ट किया था वो कितना, अ, यूजफुल रहा। ठीक है, तो मैं सिर्फ अपने ही नोट्स पढ़ के गई थी, पढ़ के क्या गई थी मैं सिर्फ, अ, बैच जो मैंने करवाया था उसी टाइम पे जो मेरी प्रिपरेशन हुई थी वही हुई थी एंड वही मैंने एमसीक्यूज देखे थे, उसके अलावा मैंने कुछ और नहीं देखा। मेरे नोट्स एंड मेरे एमसीक्यूज।
जिसकी प्लेलिस्ट ऑलरेडी चैनल के ऊपर अवेलेबल है। उसके अलावा मैंने किसी अदर सोर्स से कोई प्रिपरेशन नहीं की थी। मैंने हिंदी देखी थी, हिंदी एंड uh, मेरी पैडागोजी ठीक है, हिंदी एंड पैडागोजी मेरी ठीक है, रीजनिंग भी मेरी ठीक है, तो मेरे जनरल सब्जेक्ट के मार्क्स मैंने वहाँ से लिए थे, ठीक है। एंड लास्ट ईयर जो मेरे मार्क्स आए थे, अगर मैं बताना चाहूँ तो मेरे मार्क्स 100 आई थिंक 6 या 8 ऐसा कुछ रहा होगा, ठीक है। तो आप इजीली क्या कर सकते हो, अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसा नहीं, HTET काफ़ी डिफिकल्ट एग्जाम नहीं होता है अगर आप अच्छे से समझ के करो तो, ठीक है। तो नोट्स के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि कितने यूज़फुल है। मैंने खुद अपने एग्जाम के टाइम पे केवल उन्हीं को स्टडी किया था, तो इसीलिए काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। एंड अगर आप डेमो देखना चाहते हैं तो डेमो के लिए सिर्फ इतना है कि जो पीडीएफ आपको, जो क्लासेस आपको मिल रही है वो सेम नोट्स मिलेंगे, ठीक है। तो वही आपका क्या है, नोट्स का डेमो है। अब चलिए देखते हैं लिंक लिस्ट। बात करें किसकी, लिंक लिस्ट की। तो लिंक लिस्ट क्या होता है? लिंक लिस्ट आपका एक data structure है। किस टाइप का data structure है? तो लीनियर data structure है। अब लीनियर के बाद भी मैंने आपको दो टाइप्स करवाए थे कि स्टेटिक और डायनामिक। एरे आपका स्टेटिक था, लिंक लिस्ट कैसा है? लिंक लिस्ट आपका डायनामिक data structure है, ठीक है। तो पहली दो बातें हमने देखी कि लिंक लिस्ट आपका लीनियर data structure है। ये बार बार मैं इनको मैं बता रही हूँ क्योंकि इनसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है, हम कंफ्यूज भी हो जाते हैं। एंड लिंक लिस्ट आपका डायनामिक data structure भी रहेगा। लिंक लिस्ट के अंदर हम डेटा एक सीक्वेंस में स्टोर करते हैं। किस में स्टोर करते हैं? सीक्वेंस में स्टोर करते हैं। एंड लिंक लिस्ट के अंदर आपका जो डेटा होता है, क्या कहते हैं हम उसको, या यहाँ पे हम उसको बोल रहे हैं एक नोड होता है। लिंक लिस्ट में हमारा डेटा कैसे स्टोर हो रहा है? नोड की फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। एंड ये जो नोड है, इस नोड के टू पार्ट्स होते हैं। लिंक लिस्ट के अंदर डेटा सीक्वेंस में स्टोर होता है एंड जो हमारा डेटा है वो लिंक लिस्ट में नोड्स में स्टोर होता है। किस में स्टोर होता है? नोड्स में। हर नोड के दो पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर डेटा आता है, सेकंड पार्ट के अंदर नेक्स्ट जो हमारा नोड रहेगा उसका एड्रेस आता है, ठीक है। समझ आई बात? नोड के अंदर क्या है? फर्स्ट पार्ट में डेटा है, फॉर एग्जांपल आपका फाइव आपका डेटा है एंड सेकंड आपका सिक्स डेटा है, ठीक है। फर्स्ट आपका नोड ये है, जो फर्स्ट नोड होता है उसे हेड कहते हैं। क्या कहते हैं? फर्स्ट नोड को हेड कहते हैं। ये आपका हेड के अंदर फर्स्ट डेटा फाइव है। इसका जो सेकंड पोर्शन है इसके अंदर जो नेक्स्ट डेटा है या नेक्स्ट जो नोड है सिक्स, उसका एड्रेस यहाँ पे स्टोर रहेगा। इसका एड्रेस आप मान लीजिए 101 है, तो यहाँ पे 101 स्टोर होगा। एड्रेस हम किस में स्टोर करते हैं? एड्रेस स्टोर करने के लिए हम पॉइंटर्स का यूज करते हैं। एड्रेस को स्टोर करने के लिए पॉइंटर्स का यूज करते हैं। एंड उसी तरह से एक और नोड है यहाँ पे, तो इस नोड का एड्रेस यहाँ पे स्टोर होगा 102 एंड ये आपका लास्ट नोड है। लास्ट नोड का जो एड्रेस पार्ट है उसके अंदर नल स्टोर होता है। क्रॉस हम यहाँ पे करते हैं तो लास्ट नोड के अंदर नल स्टोर होता है। समझ में आ गया? लिंक लिस्ट आपका लीनियर data structure है, स्टेटिक डायनामिक data structure है। लिंक लिस्ट के अंदर जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं वो सीक्वेंस में स्टोर होते हैं। सीक्वेंस में स्टोर है, ये बात ध्यान रखना, लेकिन वो कॉन्टिजियस मेमोरी यूज नहीं करते हैं, नॉन कॉन्टिजियस मेमोरी यूज करते हैं। जो अरे होती है वो आपकी कॉन्टिजियस मेमोरी यूज करती है। इसका मतलब one two three four five contiguous memory है। एंड जब कॉन्टिजियस मेमोरी होती है तो आप इनके इंडेक्स को यूज करके डेटा को एक्सेस कर सकते हो। लेकिन जो लिंक लिस्ट होती है उसके अंदर आपका डेटा कॉन्टिजियस में स्टोर नहीं है, नॉन कॉन्टिजियस में है, मीन्स कि स्प्रेडेड है इधर उधर, सीक्वेंस है लेकिन वो सीक्वेंस अरेंज नहीं है। फॉर एग्जाम्पल 101 में स्टोर है, सेकंड डेटा 103 में है, थर्ड डेटा 204 में है, फोर्थ डेटा 4045 में है। तो इस तरह से वो अलग-अलग लोकेशंस पर स्टोर है। इसीलिए हम लिंक लिस्ट के अंदर क्या करते हैं, पॉइंटर्स का यूज करते हैं एड्रेस को स्टोर करने के लिए। अब जैसे यहाँ पे ये आपका फर्स्ट नोड है, फर्स्ट नोड को हेड कहते हैं एंड नोड के दो पार्ट्स हैं, फर्स्ट आपका डेटा, सेकंड पार्ट हो गया आपका एड्रेस। जो एड्रेस होता है वो नेक्स्ट नोड का एड्रेस अपने पास रखता है। लास्ट नोड क्या करेगा, इसमें नल होता है, नल के लिए हम क्रॉस का भी यूज कर लेते हैं। तो इतना हमें समझ में आया, एड्रेस के लिए पॉइंटर्स यहाँ पे यूज होते हैं। ये होती है आपकी लिंक लिस्ट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, लिंक लिस्ट वर्सेस अरे। दोनों में क्या डिफरेंस है, जैसा मैंने अभी बताया, डेटा स्ट्रक्चर आपका कॉन्टिजियस होता है एंड लिंक लिस्ट आपकी क्या होती है, नॉन कॉन्टिजियस होती है। ठीक है, मेमोरी एलोकेशन क्या है, यहाँ पे जो आपकी मेमोरी होती है वो कंप्लीट अरे को, पूरी अरे को एक साथ एलोकेट होती है। कल मैंने एग्जांपल भी दिया था कि अगर आपके 100 एलिमेंट्स है अरे के, तो इन 100 एलिमेंट्स के लिए एक साथ मेमोरी एलोकेट हो जाती है। इंसर्शन डिलीशन इनएफिशिएंट होता है। क्यों इंसर्शन डिलीशन इनएफिशिएंट होता है, ये भी मैंने आपको लास्ट क्लास में समझाया था कि अगर आपके में वन टेन थाउजेंड एलिमेंट्स है और आपको फाइव हंड्रेड वाला डिलीट करना है तो आप इसको डिलीट करेंगे, लेकिन आपको बाकी के इंडेक्स नंबर को अपडेट करना होगा। उसी तरह से अगर आपको इन बिटवीन इंसर्ट करना है तो आपको बाकी के इंडेक्स नंबर को भी क्या करना होता है, अपडेट करना होता है, जो एक डिफिकल्ट प्रोसेस रहती है। Insertion and deletion link list में काफी इजी रहता है, ठीक है, कंपेयर टू एरे। इसमें आप रैंडमली एक्सेस कर सकते हो क्योंकि आप इंडेक्स नंबर को यूज करके अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या था अरे का? अरे का डिसएडवांटेज ये था कि आपको अरे का जो साइज है वो फिक्स रखना पड़ता है, स्टार्टिंग में ही अरे का साइज देना पड़ता है एंड बाद में आप उसको क्या नहीं कर सकते, रन टाइम पे चेंज नहीं कर सकते। लिंक लिस्ट आपकी नॉन कॉन्टिजियस होती है। इसके अंदर मेमोरी कैसे एलोकेट होती है, one by one to individual elements, ठीक है। एक एलिमेंट इंसर्ट हुआ, इसको मेमोरी एलोकेट हो जाएगी, सेकंड एलिमेंट इंसर्ट हुआ तो इसकी मेमोरी एलोकेट हो जाएगी, थर्ड इंसर्ट हुआ तो इसकी मेमोरी एलोकेट हो जाएगी। इंसर्शन डिलीशन काफी इजी रहता है, सीक्वेंशियल एक्सेस होती है यहाँ पे। इतना हमें समझ में आया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, लिंक लिस्ट का मेन जो एडवांटेज होता है वो क्या है कि इंसर्शन एंड डिलीशन इजी रहता है। टाइप्स की बात कर लेते हैं। टाइप्स के लिए आपको सिर्फ इनकी थोड़ी सी बेसिक नॉलेज होना ही इनफ रहेगा, डिटेलिंग में इनके बारे में नहीं पूछेगा। फर्स्ट टाइप है इसकी सिंगली लिंक लिस्ट। इसके अंदर क्या होता है, हम इस क्या करते हैं सिंगल लिंक लिस्ट के अंदर, सिंगल लिस्ट लिंक लिस्ट के अंदर जो नोड होता है उसके अंदर फर्स्ट पार्ट में डेटा होता है, सेकंड पार्ट में पॉइंटर होता है, ठीक है। पॉइंटर क्या करेगा, नेक्स्ट नोड का डेटा रखता है, लास्ट नोड के अंदर नल होता है, फर्स्ट नोड को हेड कहते हैं। ये होता है आपका single link list. Single link list के अंदर हम सिर्फ एक ही डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, traverse only in one way. Complexity क्या होती है, ओ एन होती है, ओ वन होती है। डबली लिंक लिस्ट क्या होती है, डबली लिंक लिस्ट के अंदर आप दोनों डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। यहाँ पे आपके नोड में तीन पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट पार्ट आपका क्या करेगा, प्रीवियस नोड का एड्रेस रखेगा। जो आपका सेकंड पार्ट है ये आपका डेटा होता है, एंड जो आपका थर्ड पार्ट है ये नेक्स्ट नोड का एड्रेस रखता है, ठीक है। डबल जो लिंक लिस्ट होती है उसमें हमारा नोड थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट प्रीवियस का एड्रेस रखेगा, सेकंड पार्ट में डेटा होता है, नेक्स्ट और जो थर्ड पार्ट है उसमें नेक्स्ट नोड का एड्रेस होता है। अगर आपका ये नोड हेड नोड है तो इसमें जो फर्स्ट पॉइंटर है उसका एड्रेस होगा नल। अगर आपका ये नोड लास्ट नोड है तो इसमें जो सेकंड पॉइंटर है उसका एड्रेस होता है नल, ठीक है। फर्स्ट नोड है, हेड नोड है, तो यहाँ पे जो प्रीवियस कुछ नहीं होता इसलिए नल होगा। लास्ट नोड है तो इसका मतलब आगे कुछ नहीं है तो यहाँ पे नेक्स्ट में नल आ जाएगा। दोनों डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। ये होती है डबली लिंक लिस्ट।
Circular link list, circular link list में क्या होती है, तो इसमें जो आपका लास्ट नोड होता है वो फर्स्ट नोड से कनेक्ट होता है। ये होती है circular link list. Circular link list आपकी सिंगल सर्कुलर लिंक लिस्ट भी हो सकती है, डबल सर्कुलर लिंक लिस्ट भी हो सकती है। अगर वो सिंगल सर्कुलर है तो यहाँ पे ये दो पार्ट्स हो जाएंगे, अगर ये डबल सर्कुलर है तो ये थ्री पार्ट्स हो जाएंगे, बस इतना ही डिफरेंस है। सर्कुलर लिंक लिस्ट में लास्ट नोड कहाँ से कनेक्ट होता है, फर्स्ट नोड से कनेक्ट होता है। इसका मतलब जो लास्ट नोड का एड्रेस है वो किसका एड्रेस स्टोर करेगा, फर्स्ट नोड का एड्रेस स्टोर करता है। ये होती है circular link list. Link list पे कौन-कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म किए जा सकते हैं, आप इंसर्ट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे देखो, अगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें, अगर आपने स्टार्टिंग में कोई नोड इंसर्ट किया है तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ वन होती है, स्पेस आपकी ओ वन होती है। एकदम लास्ट में इंसर्ट कर रहे हो तो ओ एन होती है। एन क्यों? क्योंकि आपने सभी एलिमेंट्स को ट्रावर्स किया, उसके लिए स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ओ वन रहेगी। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लिंक लिस्ट में ओ वन ही रहती है। ओ ये आपका बिग ओ है। अगर किसी पर्टिकुलर पोजीशन पे आपको इंसर्ट करना है तो कॉम्प्लेक्सिटी ओ एन रहेगी। अगर आप स्टार्टिंग में डिलीट कर रहे हैं तो ओ वन है। अगर आप लास्ट में डिलीट कर रहे हैं लास्ट वाला एलिमेंट तो ओ एन है। किसी पर्टिकुलर पोजीशन से डिलीट करते हो तो ओ एन है। सर्चिंग करने की क्या होती है, ओ एन होती है। ठीक है, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आप स्टार्टिंग में इंसर्ट या डिलीट करते हैं तो ओ वन होती है, otherwise time complexity O N रहेगी। एप्लीकेशंस क्या क्या होती है, एप्लीकेशन इंपॉर्टेंट है। ये जो पॉइंट है ना, फर्स्ट वाला पॉइंट एंड सेकंड वाला पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लेता है। तो यहाँ पे देखो, लिंक लिस्ट का यूज करते हैं हम स्टैक एंड क्यू में, अरे का भी यूज करते हैं। To implement the stack and queue data structure हम लिंक लिस्ट का यूज करते हैं। Using link list to handle collision in hash table, जो हैश टेबल होती है उसके अंदर भी हम लिंक लिस्ट का यूज करते हैं। Representing graphs using link list, graph को रिप्रेजेंट करने के लिए लिंक लिस्ट का यूज करते हैं। एंड इसके अंदर हम मेमोरी को dynamically allocate and D allocate कर सकते हैं। तो ये क्या था आपका लिंक लिस्ट था। काफी इजी सा टॉपिक है, इससे ज्यादा लिंक लिस्ट के बारे में पढ़ने की HTET के लिए रिक्वायरमेंट नहीं है, ये इनफ है। ठीक है, यहीं से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम स्टैक data structure को देखेंगे। क्लास अच्छी लगे तो आप Like कर सकते हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। कोई भी डाउट है तो Comment करके भी पूछ सकते हैं। क्लास कैसी लगी वो भी आप बता सकते हैं। Okay, thank you.